हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. Friends, NEET 2020 छात्रों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी आ चुकी है। फाइनली आपका वेट जो है, आप जो इंतजार कर रहे थे वो समाप्त हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक नया ALLOTMENT रिलीज छात्रों का जारी हुआ है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो छात्र ALLOTMENT हुए हैं उनकी लिस्ट यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई है। और मैं आपको बता दूं कि जो छात्र सेकंड राउंड में PARTICIPATE करना चाहते हैं उन छात्रों के लिए बहुत ही बड़ा फायदा होने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिएगा। मैं वीडियो में बताने वाला हूँ कि क्या फ़ायदा होने वाला है। फ्रेंड्स, बहुत अच्छी खुशखबरी है। जो छात्र किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, अगर आप सेकंड राउंड की काउंसलिंग में PARTICIPATE करना चाहते हैं, चाहे स्टेट की हो चाहे ऑल इंडिया कोटा की हो, बहुत अच्छा फायदा आपके लिए होने वाला है। वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिएगा। और जिन छात्रों को लगता है कि हमारे कम मार्क्स से हमें गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे गवर्नमेंट कॉलेज इस वीडियो में कैसे गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिलेगा। फ्रेंड, वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और Technical Hindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें फ्रेंड्स, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने लिस्ट ओपन कर ली है। First round allotment list provisional MP state combined UG counselling NEET MBBS BDS 2020, ये भी फ्रेंड्स रात में रिलीज़ की गई है, 19 नवंबर रात को रिलीज़ की गई है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने सुबह ही आपको वीडियो प्रोवाइड करा दी। यहाँ पर देख सकते हैं सीरियल नंबर छात्रों के दिए हैं, NEET में रोल नंबर क्या थे वो यहाँ पर दिए हैं, एयर रैंक छात्रों की क्या है वो यहाँ देख सकते हैं। एयर रैंक की बात करूँ तो 1986 से स्टार्ट हुई है। कंबाइंड रैंक क्या है, ठीक है, स्कोर क्या है छः सौ बासठ से यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद कैंडिडेट का नेम क्या है, एमपी की डोमिसाइल है या नहीं वो यहाँ दिया है, एलिजिबिलिटी कैटेगरी क्या है वो यहाँ दी है, ALLOTMENT कैटेगरी कौन सी यहाँ पर है वो यहाँ पर दिया है, कॉलेज गवर्नमेंट किया गया है प्राइवेट तो वो गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किए गए हैं, देख सकते हैं। उसका कौन सा कोर्स एमबीबीएस कोर्स के लिए किया गया है, कौन सा कॉलेज अलॉट किया गया है वो देख सकते हैं। Mahatma Gandhi memorial medical college Indore देख सकते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज छात्रों को अलॉट किए गए हैं। अब फ्रेंड्स बात आती है कि कितने मार्क्स तक छात्रों को गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किए गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है मैं आपको बता दूं कि यहाँ से जो स्टार्ट हुआ है वो यहाँ पर एक सौ छः सौ साठ, छः सौ बासठ ये गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हुए हैं। मैं आपको थोड़ी कम रैंक वाले छात्रों को दिखा देता हूँ। इस लिस्ट को मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, वहाँ से जाकर इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। मैं अभी बता दूं फ्रेंड्स, एक सौ चौवन पेज का पीडीएफ है और यहाँ से देखिएगा छात्रों की जो स्कोर है, ठीक है, कॉमन रैंक जो है छात्रों की, वो कॉमन रैंक भी यहाँ से आप देख सकते हैं, 232 कॉमन रैंक है, 233 कॉमन रैंक है, ठीक है। यहाँ पर छात्रों को गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किए गए हैं जो कि बहुत कॉमन रैंक आप छात्रों की है, ठीक है। मैं सबसे थोड़ा नीचे चलता हूँ और आपको बताता हूँ कि कितने कितने मार्क्स पर छात्रों को यहाँ से देख सकते हैं पाँच छः सौ के लमसम आते हैं। तो एमबीबीएस में इनको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये छात्र है जो कि पाँच सौ इक्यानवे मार्क्स का छात्र है, ठीक है। इसको जो है यहाँ पर कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं किया गया है, not allotted, not allotted, not allotted, ठीक है। ऐसे बहुत छात्र हैं जिनको अलॉट नहीं किया गया है। इसमें आपके लिए बहुत बड़ा बेनिफिट होगा फ्रेंड्स। मैं आपको बताऊंगा अभी कि जिन छात्रों को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है उनको सेकंड राउंड में गारंटी से कॉलेज अलॉट होने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, गारंटी से उनको कॉलेज अलॉट होने वाला है। जिनको फर्स्ट राउंड में जो यहाँ पर नॉट अलॉटेड दिखाया जा रहा है उनको सेकंड राउंड में गारंटी से मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स कॉलेज अलॉट आपको किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं फ्रेंड्स, गवर्नमेंट कॉलेज छात्रों को एमबीबीएस के लिए अलॉट किया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं। और मैं यहाँ पर बात करूँ तो कितने मार्क्स छात्रों को, तीन सौ इक्यासी मार्क्स पर छात्रों को गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किए गए हैं। उसके बाद ये देखिए इसमें क्या बेनिफिट होगा सेकेंड राउंड के छात्रों के लिए। जो यहाँ पर नॉट अलॉटेड दिखा रहा है, ठीक है, जितने भी यहाँ पर मैक्सिमम देखिएगा फ्रेंड्स, मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर भी नॉट अलॉटेड, कितना नॉट अलॉटेड है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, नॉट अलॉटेड जिन जिन छात्रों का यहाँ पर लिखा है, सेकंड राउंड में गारंटी से बोल रहा हूँ कि आपको कॉलेज अलॉट किया जाएगा, ठीक है। सेकंड राउंड में बहुत अच्छा फायदा आपके लिए होगा कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होने की पूरी पूरी संभावना रहेगी फ्रेंड्स, <coughs> ठीक है। और जो जो छात्र इस लिस्ट में नाम है जिनको कॉलेज अलॉट हुआ है वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक सौ चौवन पेज की पीडीएफ और मैं एक सौ दो पेज की पीडीएफ पर चल रहा हूँ, दो एक सौ दोवें पेज पर, ठीक है। और यहाँ से देख सकते हैं एक सौ चौवन पेज का पीडीएफ और यहाँ पर कितने छात्रों को नॉट अलॉटेड लिखा हुआ है और इनको सेकंड राउंड में बहुत अच्छा बेनिफिट होने वाला है। इनको सभी को गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किया जाएगा, गारंटी से मैं आपको वादा करता हूँ फ्रेंड्स। अगर आपको नहीं गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किया जाए तो आप कमेंट में बता दीजिएगा मुझे कि यार नहीं गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किया गया, ठीक है। क्योंकि फ्रेंड जो फर्स्ट राउंड में इन छात्रों को नॉट अलॉटेड बताया गया है, ठीक है, वो कोई रीज़न होगी, कोई कारण होगा जिनको नॉट अलॉटेड लिखा गया है। अगर इनके मार्क्स की बात करूं तो दो सौ चौहत्तर मार्क्स फ्रेंड्स इनके हैं, एक सौ तेरह मार्क्स पर भी छात्रों को गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किए गए हैं, लेकिन यहाँ एक सौ चौहत्तर मार्क्स हैं फिर भी इनको नहीं किया गया। मार्क्स की कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हो सकता है इनको कोई प्रॉब्लम दिक्कत हो इसलिए अलॉट नहीं किया गया हो। यहाँ से मैं सबसे लास्ट पेज पर आ चुका हूँ और आप लास्ट पेज पर देख सकते हैं, ठीक है, नॉट अलॉटेड, नॉट अलॉटेड यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ से लगा सकते हैं अनुमान कि इन छात्रों को गवर्नमेंट कॉलेज क्यों अलॉट नहीं हुआ। यहाँ से देखिएगा फ्रेंड्स, ये छात्र है जिसको गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज अलॉट किया गया है, जो कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज सादोल में है, ठीक है। इसको देखते हैं कितने मार्क्स है इसके, इसके 114 मार्क्स पर फ्रेंड्स इसको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किया गया है एमबीबीएस का। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जिन छात्रों के 270, 250, 200 मार्क्स हैं तो उनको गवर्नमेंट कॉलेज क्यों अलॉट नहीं किया जाएगा, ठीक है। इनको गारंटीज में बता रहा हूँ फ्रेंड्स, सेकंड राउंड में अलॉट किया जाएगा, जरूर पार्टिसिपेट करें सेकंड राउंड में अगर आप कॉलेज लेना चाहते हैं तब, ठीक है। कोई भी दिक्कत परेशानी होती हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लिया करें फ्रेंड्स, और इस लिस्ट को मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना था। सेकंड राउंड में जिन छात्रों को बेनिफिट होने वाला है, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज जिन छात्रों को अलॉट होने वाला है वो आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत बेनिफिट होगा। और यहाँ से देख सकते हैं ये गवर्नमेंट कॉलेज एमबीबीएस के लिए छात्र को अलॉट किया गया है, जो कि श्याम शाह मेडिकल कॉलेज रेवा में है, ठीक है। अगर मैं इसके मार्क्स की बात करूँ तो 148 मार्क्स इसके हैं और इसको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट किया गया है, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं फ्रेंड्स। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अगले अपडेट के साथ।